यहां पर बटन लगेंगे और यहां पर कॉलर आएगी इसकी इस तरह से कट करेंगे नहां इसकी तरह से कट करेंगे लगेंगे हैंगे क्लिशफ़ किरल से कट कि इसकी में यहर कांगे गगे और कन साँ करेंगे इस तरीके से इसका लुगाया है यह मैंने चार इंच चौड़ी पट्टी लिए है और इससे 20 से कट करा है सेम उसी तरह मैंने 4 इंच बुखरम लिए है इसे 20 तरह से कट करके यह कपड़ा हमारा एक इंच एक्ष्ट्र आएगा नीचे अब बुखरम को मैं इस तरह से फोल्ड करके इसकी पट्टी तयार करूँगे इस तरह से हम बुखरम को फोल्ड करके पट्टी बनाएंगे यह पट्टी तयार है आए है अब बुखरम को बट्टी तयार है सेम इसी तरह इस तरह भी फोल कर देंगे अना अना इस पार खूप कर बाद़ा कर दो अना अ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है पट्टी तयार होती इसकी पट्टी तयार है इसके लुक्स तयार किये हैं हमने 2-2 इंच पर यहां पर लगेंगे यह लुक्स पट्टी को इस तरह से किंगे यहां से और यहां तक पूरी सिलाय लगाएंगे जिसके दोनों पल लेटेच हो गए है अब हम इसका कॉलर दयार करेंगे तो कॉलर हमने इसकी नाव पी है फूरी कॉलर इसकी अठारा इंच पर आईगी कॉलर इस तरह से नापके इससे गुमाखे नापके नापके साड़े अठारा इंच पर हम इसकी कॉलर आईगी तो हमने इस साड़े पांच इंच लंबा चोड़ा और 19 इंच लंबा बुक्रम लिया है यहां से हम उपर से तीन इंच लेंगे यहां से गुमाखे हमने इस पर तिर्चा एक इंच इदाड़ ड़ाला है और ऐसे इसकी सेब दिये गोलाई में और एक एक इंच अबने उपर को इसकी सेब देनी है इस तहीरी से इसकी कटिंग करेंगे करेंगे और इसपर शिलाइए लगाएंगे इसकी बाद हम पलटे को पल्टेंगे तो मैं आपको इसपर शिलाइए लगाके दिखा और इसे पलड़ देंगे फिर एक साइड हम इस पर कपड़े को फोल्ड करते जाएंगे बुकरम पर इस तरह से पलटके इस पर फोल्ड करते जाएंगे इस तरह से हमने कॉलर तयार कर लिया है इसका सेंटर लेंगे और कुर्टी को उल्टा करेंगे ये कुर्टी का हमने सेंटर लिया है इस दोनों सेंटर हम आपस में पिनप करेंगे ये कुल्टी का उल्टा भाग है अब यहां से हम इसे दास शुरूर बता है यहां से अटेच करके जाएंगे करेंगे और इसे सीदी साइट को में इस तरह पलट देंगे इस तरीके से इस तरीके से इस तरीके से नेक बन के तयार होगा चाहे आप इस पर फैबरी बड़न लगा है या रेडिमेंट बड़न लगा सकते हैं आपकी मर्जी है व्यूडियो कैसे लगी व्यूडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक से और सब्सक्राइब करें थैंक यू थैंक फोर वाचिंग